Hi guys, Guru Tech channel में आपका स्वागत है। और देखिए, एक मेरे पास high quality sound USB player आया है रिपेयरिंग के लिए। ये देखिए, बहुत हेवी साउंड है इसका और क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। तो आप देख सकते हैं इसका जो है बास ट्रबल किट और ये टी के आर जो हम साउंड किट बोलते हैं उसको। तो देखिए पूरा डिजिटल है। ये जो दो वायर निकले हैं, दो साउंड के लिए है, दो स्पीकर के लिए। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक यूएसबी किट लगा है जो कि ब्लूटूथ है और यूएसबी भी उसमें है। यहाँ पे देखिए दो मॉसफेट लगे दो साइड से, दो अलग-अलग स्पीकरों के लिए। और अंदर देखिए वहाँ पे यूएसबी लगाने के लिए सॉकेट दिया है, जहाँ पे हम पेन ड्राइव लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो पूरा किट है अंदर, और बड़ा टेप है ये, बहुत बड़ा। देखिए यहाँ पे शॉर्टिंग दिखा रहा है। देखिए इसका जो प्रॉब्लम है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कि ये जो पॉजिटिव नेगेटिव जो वायर है यहाँ पे कंटिन्यूटी आ रही है, जो कि नहीं आनी चाहिए। और यहाँ पे जो मॉसफेट लगे हुए हैं, देखिए ये शॉर्टिंग बता रहे हैं दोनों दोनों साइड से जो मॉसफेट लगे हुए हैं। तो देखिए जो मॉसफेट जो नंबर है इसका P fifty five N F zero six, ये जो नंबर के जो मॉसफेट लगे हुए हैं दोनों के दोनों ही शॉर्ट हुए हैं। इसकी वजह से जो पॉजिटिव नेगेटिव वायर हम लगाते हैं बैटरी को, तो बहुत गर्म हो जाती है और शॉर्ट हो जाती है और यूएसबी प्लेयर चालू नहीं हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे हमने अभी चेक किया तो हमें दोनों दोनों भी जो P fifty five N F zero six जो मॉसफेट है वो शॉर्टिंग दिखा रहे थे। तो अभी हम उसको खोलेंगे। तो पहले हमें किट को बाहर निकालना पड़ेगा टेप से। तो दो स्क्रू निकाल लेते हैं पहले।
जब ये मॉसफेट बाहर निकालेंगे फिर हमें पता चलेगा कि यही शॉर्ट है या और कुछ भी शॉर्ट है। तो देखिए अभी मैंने पूरा किट खोल दिया हूँ। देखिए यहाँ पे JBD करके ये जो किट है TKR, देखिए यहाँ पे हमने जब खोला तो यहाँ पे देखिए बहुत गर्म होके किट भी ख़राब हो चुका है। देखिए यहाँ पे, और यहाँ पे किट नहीं ख़राब हुआ लेकिन मॉसफेट ज़रूर ख़राब हुआ है। तो देखिए ये ख़राब होने के कारण हमारा जो USB player है वो चालू नहीं हो रहा था, डेड था। तो अभी हम उसको पहले निकाल लेते हैं मॉसफेट को, उसके बाद नया लगा लेते हैं, फिर चेक करते हैं क्या चालू होता है या नहीं होता है, या आगे कुछ प्रॉब्लम है तो देखते हैं। क्योंकि ऐसा कुछ हो, हो जाता है तो आगे भी शॉर्टिंग हो जाती है कभी-कभी, कभी-कभी नहीं होती है। तो हमें पहले जो रास्ते में है उसको पहले चेंज करना है हमें। तो चलिए दोनों को मॉसफेट पर निकाल लेते हैं डिसॉल्ड वायर की मदद से। थोड़ा हार्डली है शोल्डरिंग निकालने के लिए, क्योंकि पीसीबी दोनों साइड से शोल्डरिंग है ये, तो इसके लिए थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी मॉसफेट निकालने के लिए। तो आप देख सकते हैं। ओके दोस्तों, देखिए जो मेरे चैनल पे ऐसे बहुत सारे वीडियो मैं डालता रहता हूँ और बहुत सीखने लायक है जो जो इस टेक्नीशियन में नए हैं और कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ आ, मेरा अनुभव मैंने शेयर किया है, जिस जैसे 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 मुझे अनुभव आया है मेरे लाइफ में वैसा अनुभव मैं शेयर करते गया हूँ और वो अनुभव आपके भी काम आ सकता है। तो जो नए लोग हैं टेक्नीशियन, वो प्लीज़ मेरे चैनल को विजिट दे सकते हैं। देखिए मॉसफेट पूरा जल चुका है, अभी दूसरा मॉसफेट निकाल लेते हैं। और देखिए जो नए टेक्नीशियन हैं उनके लिए बहुत कुछ सीखने लायक चीज़ें है मेरे चैनल में, वो आप देख सकते हैं और सीख भी सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे चैनल को जाके विजिट दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना, क्योंकि ऐसे बहुत सारे हमारे दोस्त हैं उनको जो ऐसे वीडियो की ज़रूरत होती है और कुछ प्रॉब्लम ऐसे भी आते हैं रिपेयरिंग के लिए, तो उनके लिए मदद हो सकती है और उनका काम जो है वो आसान हो सकता है। तो इसके लिए प्लीज़ शेयर कर देना, क्योंकि अपने जो भाई है उनके उन तक पहुंच सकते हैं ये वीडियो। चलिए, तो अभी जो मॉसफेट है एक तो निकल चुका है, एक मैं निकल रहा हूँ अभी। थोड़ा सा वक्त लगता है क्योंकि जो वीडियो मैं लगाता रहता हूँ, डालता रहता हूँ, जो दिखाता हूँ वो लाइव होता है, वो ज़्यादातर मैं स्किप नहीं करता, क्योंकि स्किप करने के बाद जो कुछ होता है वीडियो में समझ में नहीं आता। तो देखते हैं कि अभी जो मॉसफेट है वो दोनों भी खोल लेते हैं और दूसरे मॉसफेट लगा देते हैं वहाँ पे। देखिए वहाँ पे अभी नए मॉसफेट मैंने लगाए हैं, उसको हीट सिंक को फिट कर देते हैं। उसके बाद ये इस किट को हम लगा देंगे। तो चलिए उसको फिटिंग अच्छे से करना पड़ता है, क्योंकि वो थोड़ा बहुत लूज रहा तो अपना मॉसफेट फिर उड़ सकता है। तो इसके लिए हमें फिटिंग अच्छे से करनी पड़ती है। और याद रहे, जब मॉसफेट डालेंगे पहला कंपनी का जैसा था वैसा ही डालना है, उल्टा पुल्टा नहीं करना है, क्योंकि उल्टा हो गया तो सीधा वो जल जाएगा वापस। उसका स्क्रू लगा देते हैं।
ओके, तो ये एक मॉसफेट लग चुका है, दूसरा भी लगा देते हैं, उसके बाद साथ ही दोनों शोल्डर कर देते हैं। तो पहले एक लगा दिया, अभी दूसरा भी लगा देते हैं। मेरे हिसाब से तो अभी जो मॉसफेट डालेंगे तो चालू होना ही चाहिए, क्योंकि जब मॉसफेट हमने निकाले तब शॉर्ट नहीं रहा था, शॉर्टिंग निकल चुकी थी। तो शॉर्टिंग निकल चुकी है, इसका मतलब आगे कोई शॉर्ट नहीं है आगे। ओके, चलिए तो आज ये अभी बिठा देते हैं मॉसफेट को। देखिए जो पहले मॉसफेट जला हुआ था वो कितना गर्म हो गया था कि उससे नीचे का कीट भी जल गया था, काला हो गया पूरा। चलिए उसका भी स्क्रू लगा देते हैं ताकि हमें आसानी से सोल्डरिंग करने में कोई दिक्कत ना हो सके। तो देखिए यहाँ पे जो काला हुआ था वहाँ पे किट भी जल चुका है और ट्रैक भी जल चुके हैं, तो वहाँ पे हमें थोड़ी सी ट्रैकिंग करनी पड़ेगी क्योंकि नीचे वाली जो ट्रैक्स है वो जल गए ले पूरे। तो हमें उसको थोड़ा सा क्लीन करके वहाँ पे तार डालनी पड़ेगी और सीधा सही करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे ऐसा क्लीन करके हमें सोल्डरिंग करनी पड़ेगी उसकी, क्योंकि ट्रैकिंग जल चुकी है तो थोड़ी सी हमें तार की ज़रूरत होगी। तो पहले एक नंबर और थोड़ा सा सोल्डरिंग कर लेते हैं, उसके बाद ट्रैकिंग करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने एक तार डाल दिया है ताकि वहाँ पे जो ट्रैकिंग थी वो कट हो गई थी, तो हमें वो ट्रैक लगाना पड़ा वहाँ पे। तो इस तरीके से लगाना पड़ता है। ओके, दोस्तों वीडियो अंत तक देखना क्योंकि आपके समझ में आ जाएगा कि प्रॉब्लम क्या था और और कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं है, वो भी समझ में आ जाएगा। तो उसके लिए हमें पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना चैनल को, क्योंकि हमें भी अच्छा लगता है जब कोई हमारा चैनल पसंद करता है और सब्सक्राइब करता है। तो देखिए यहाँ पे बहुत सावधानी से वहाँ पे सोल्डरिंग करनी पड़ रही है क्योंकि ट्रैक बहुत नज़दीक नज़दीक है और ट्रैक जल चुके हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा सावधानी से सोल्डरिंग करनी पड़ी क्योंकि वो शॉर्ट न हो जाए। तो देखिए यहाँ पे भी थोड़ा सा क्लीन करना पड़ रहा है क्योंकि शोल्डर अच्छी तरह से नहीं लग रहा है वहाँ पे, तो थोड़ा सा क्लीन करके हमें लगाना पड़ रहा है। देखिए यहाँ पे जो अनयूज इसको काट देते हैं, तीनों टांगे काट देते हैं उसके और इसके भी। ओके, तो चलिए एक बार और देख लेते हैं कि सही से लगा हुआ है कि नहीं लगा है। ओके, तो चलिए दोस्तों हमारा जो मॉसफेट है लग चुका है और देखिए यहाँ पे हमारा ब्लूटूथ ऑन हो गया है जब मैंने बैटरी की वायर लगा दिया और अपना जो यूएसबी प्लेयर है वो ओके तरीके से स्टार्ट हो गया है, जो ब्लूटूथ नाम आ गया। और देखिए यहाँ पे मैंने पेन ड्राइव लगाया है, पेन ड्राइव का भी सॉन्ग चालू हो गया है। तो मैं आपको सॉन्ग नहीं सुना सकता क्योंकि कॉपीराइट का इशू आता है, तो इसके लिए सॉरी। और अपना जो यूएसबी प्लेयर बंद था वो चालू हो गया है कम्प्लीटली, कोई प्रॉब्लम नहीं, आगे भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, एकदम इजीली। ये देखिए मैंने साउंड की वायर लगा दिया हूँ, लेकिन उसको मैं आवाज़ नहीं लगाया क्योंकि कॉपीराइट का इश्यू आता है, आ जाता है।
तो प्लीज़ दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को और लाइक ज़रूर करना। Thanks video अंत तक देखने के लिए और धन्यवाद। जय हिंद।